नमस्कार किसान बाईू स्वागता देश की सभी बड़ी मंडियों के आज के आलू के ताजा बाव में यह दोस्तो आज हो चुका है 11 अक्टूंबर 2020 देश की सभी बड़ी मंडियों में हाल फिलाल में आलू के क्या ताजा बाव चल ले हैं पिछले दो से तीन दुन में आपके आलू के क्या बाव रहे क्योंकि दोस्तो आज तो आपका संडे है सभी बड़ी मंडियां बंध हैं प्रन्तु आपके पिछले सब्ता आलू के बाव में कितनी तेजी कितनी मंदी साथी आपका आलू का बोई से क्या रह सकता है दोस्तो इस वीडियो में पूरी जानकारी कंप्लीट जानकारी देंगे तो इस वीडियो का आप अंतक जरूर देखेगा साथी वीडियो को लाइक जरूर कर दें अपने साथी किसान भायों के साथ भी इस वीडियो को जरूर जरूर सेर करें और अगर आप हमारे चैनल पे नहीं तो चैनल सबसे पहले हम हर्याना की दोस्तों बात कर लेते हैं हर्याना की अगर ओसद वाव की हम बात करते हैं तो ओसद वाव यहां दोस्तों मीनिमम आपके पंदरा सू रुपे से लेकर है आपके अठाइस सू रुपे तक है वो आलू हाल फिलाल में भिक रहे हैं यानि पर कुटल के बाव हम आपको बता रहे हैं अगर दोस्तों बाकी यहाँ बात करें दूसर राजियों की तो यहां मदे पढ़िएश में बात करें तो यहां देवास मंडी में झासटो रुपे से लेकर ऐसार करें पंदरा सु रुपे गोना की माराश्टा की बात करते हैं तो माराश्टा की उरंगाबाद मंडी में 2400 रुपे से लेकर 2800 रुपे वही दोस्तो बात करें नागपुर की मंडी में 2600 रुपे से लेकर 2800 रुपे पुने की मंडी में 1500 रुपे से लेकर 32 रुपे अगर दोस्तो ओस्त भावं की यहां बात कर तो यहां आपके अच्छे कासे बाव हैं लगवग 3500 रुपे तक यहां आलू आपका पर कुटल बिक रहा है इसके बाद दोस्तो पंजाब की हम बात कर लेते हैं पंजाब की आदमपूर मंडी में दो हुजाव रुपे से लेकर बाइस सो अंजाला मंडी में 2100 रुपे से ले मिल रहने हैं धोस्तो राजस्तान की बात कर लाते हैं तो यहां आपके ओस्तान वाह टाईस सो रुपे पर कूटल तक है या अच्छे कासे बाव हैं अभी किसान भाई को मिल रहे हैं उत्रपरदेश की दोस्तों बात कर लेते हैं उत्रपरदेश की ओसद भाव की हम बात कर लेते हैं आगरा में 2300 से लेकर 2500 रुपे अगर दोस्तों अलिगड की बात करते हैं 2450 से 2550 वही दोस्तों बाकी अगर डिश्टिक की हम बात करते हैं बड़ी मंडियों की बात करते हैं तो यहां ओस्त भाव आपके हैं लगबग 26, 27 और लगबग मैक्सिम माने हैं तो 3,000 रुपे तक आपका आलू भीक रहा है और आप लगातर किसन भायों देख रहे होंगे कि आलू के भाव में लगातर आपका उच्छाल है वो पिछले दिनों में आपको देखने को मिल रहा है